Hello guys welcome to my channel and आज हम बात करने वाले हैं step by step B L the series के एपिसोड 11 के spoiler के बारे में, जहां पर हम देखने वाले हैं एक बार फिर से Jeng और फात एक दूसरे से दूर चले जाते हैं, क्योंकि ऑफिस में सबको Jeng और फात के सीक्रेट रिलेशनशिप के बारे में पता चल चुका था, जिस वजह से कई लोग फात को एक्यूज़ कर रहे थे ये कहकर कि फात ने अपने प्रमोशन के लिए Jeng को सीड्यूस किया था और इन सब मैसेज और वीडियोस से उनके ऑफिस ग्रुप का चैट बॉक्स भर चुका था। फात को अब खुद के और Jeng के बारे में ये सब गॉसिप बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था, इसलिए वो रिज़ाइन कर देता है। और जब ये बात Jeng को पता चलता है तो उसे बहुत ही बुरा लगता है। धीरे धीरे ये सब बातें पूरे ऑफिस में आग की तरह फैलने लगता है और आखिर में मैनेजमेंट तक भी बात पहुंच जाता है। इधर Jeng फात को समझाने की कोशिश करता है कि इस वक्त उन दोनों को एक साथ रहकर इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन ढूंढना चाहिए। Jeng हमेशा फात के साथ है, पर जबकि फात को लग रहा था कि उसकी वजह से ही Jeng को भी इन सब सिचुएशन से गुजरना पड़ रहा है, यहाँ तक कि उसकी वजह से ही Jeng अपने ड्रीम प्रोजेक्ट को भी छोड़कर जाना चाहता है। तो फात Jeng की किसी भी बातों को नहीं समझता और Jeng को रोते हुए छोड़कर वहाँ से चला जाता है। हालांकि फात भी इन सब से बहुत ही बुरी हालत में था। इधर Jeng और फात की वीडियो खनन को मिलता है, जिसको देखकर खनन को Jeng और फात के लिए बहुत ही बुरा फील होता है और वह जाप को वीडियो दिखाकर पूछता है, क्या ये Jeng है? जाप खनन से पूछता है, ये वीडियो तुम्हें कहाँ पर मिला? तो खनन जाप को सब कुछ बता देता है जो उसने देखा था। फिर जाप को हम Jeng से बात करते हुए देखते हैं, जो कि Jeng से कह रहा है कि डैड को जब पता चलेगा कि ये तुम हो तो उन्हें बहुत ही हैरानी होगा, क्योंकि उन्हें नहीं पता कि तुम लड़कों को पसंद करते हो। पर मुझे लगता है कि Jeng के पापा को पता है Jeng की सेक्सुअलिटी के बारे में, क्योंकि इससे पहले जब उसके पापा ने फात को अपने घर पर Jeng के साथ देखा था तभी उनका एक्सप्रेशन देखकर मुझे लगा था कि वह कुछ तो जानता है। पर फिर भी Jeng के डैड फात को उनसे बात करने बुलाता है, शायद Jeng के साथ उसके रिलेशनशिप के बारे में पूछने के लिए Jeng के पापा ने फात को बुलाया होगा। इधर एक बार फिर से फात की ज़िंदगी में खुद की हुंची होता है, जिसको सब कुछ के बारे में पता चल चुका है और उसको फात के लिए बहुत ही बुरा लगता है और वह फात से मिलने जाता है और फात से कहता है, मैं इन सब मुश्किल हालत में तुम्हारा साथ छोड़कर नहीं जाऊंगा। और फात की वजह से तो खुद Jeng के ऑफिस कैबिन में जाकर उसका कॉलर पकड़कर Jeng को धमकी भी देता है, जिसके बाद Jeng को और भी ज़्यादा बुरा लगने लगता है। फात भी सब कुछ कंट्रोल करने की कोशिश करता है, क्योंकि चाहे वो कितना ही Jeng से दूर रहने की कोशिश क्यों ना करे, पर अपने प्यार को ऐसी मुश्किल हालत में देखकर फात को भी बहुत ही बुरा लग रहा था।
पर वह कुछ कर भी नहीं पा रहा था। इधर मैनेजमेंट भी इन सब इंसिडेंट से बहुत ही इफेक्ट हुआ था, जिस वजह से सभी उनके प्रोजेक्ट को लेकर मीटिंग करते हैं, क्योंकि Jeng जिस प्रोजेक्ट के लिए यहाँ पर आया था वह काम ठीक से नहीं हो पा रहा था, जिस वजह से मैनेजमेंट जियान ग्रुप से उनका मार्केटिंग बजट मांगता है और ये भी कहता है कि अगर इसका रिजल्ट अच्छा नहीं हुआ तो फात को फायर कर दिया जाएगा, क्योंकि फात को प्रोजेक्ट के डेवलपमेंट के लिए ही तो अपॉइंट किया गया था। अब इतनी सारी डिफिकल्टीज के बीच में Jeng और फात दोनों फिर से एक साथ होंगे या नहीं, ये जानने के लिए अगला एपिसोड देखना मत भूलना। ओके गाइज, आज के spoiler में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और BL spoiler के साथ। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।